Good morning everyone, welcome back to the channel. So आज के इस वीडियो में हम आज के Current Affairs यानी 2 अप्रैल के Current Affairs देखेंगे। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which state in India has recently been granted geographical indication tags for traditional crafts including Bihu dhol, Japi and Sarthebari bell metal craft. ये जो तीन प्रोडक्ट्स हैं जो इस स्टेट के ट्रेडिशनल क्राफ्ट्स हैं, इनको जीआई टैग मिला है। कौन से स्टेट के हैं ये? असम के हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा यहाँ पर। इन तीन के अलावा और भी बहुत से हैं, जैसे कि ये तो हमने देख ही लिया, बिहू ढोल, जापी, असम अशारीकंडी टेराकोटा क्राफ्ट, असम पानी मटेका craft, Sarthebari metal craft and Assam Mising handloom products. इन सभी को जीआई टैग रिसेंटली दिया गया है। सारे प्रोडक्ट्स हैं असम के। जीआई टैग के बारे में बात कर लेते हैं। जीआई का मतलब है geographical indication. GI tag geographical indication registry के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है और ये है under the department of industry promotion and internal trade, ministry of commerce and industry के अंदर ये आता है। गुड्स एक्ट 1999 के तहत ये टैग प्रोवाइड किया जाता है ऐसे प्रोडक्ट्स को जो एक स्पेसिफिक जोग्राफिकल रीजन से बिलोंग करते हों और और जिनमें एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक और क्वालिटी देखने को मिलती है। इंडिया के पहले जीआई टैग की बात करें तो ये थी Darjeeling tea. Recent GI tag देख लेते हैं कौन कौन से प्रोडक्ट्स को मिले हैं और वो कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश से 7 प्रोडक्ट्स हैं जिनको कुछ समय पहले जीआई टैग दिया गया था। ये हैं अमरोहा ढोलक, महोबा गौरा पत्थर हस्तशिल्प, मैनपुरी तरकाशी, Sambhal horn craft, Baghpat home furnishing, Barabanki handloom product और कालपी हैंडमेड पेपर। उड़ीसा के प्रोडक्ट हैं खजूरी जैगरी, नयागढ़ कांतिमुंडी ब्रिंजल, कोरापुट काला जीरा राइस, लंजिया सौरा पेंटिंग, कप्तगंदा सॉल, ढेंकनल मगजी, a milk product and Simlipal काई चटनी। फिर इसके बाद गोवा का प्रोडक्ट देखें तो गोवा मनकुराद मैंगो और गोवा बेबिनका, इन दोनों प्रोडक्ट को मिला है गोवा से जीआई टैग। राजस्थान के हैं उदयपुर कोफ्तगिरी मेटल क्राफ्ट, बीकानेर कशीदाकारी क्राफ्ट, जोधपुर बंधेज क्राफ्ट और बीकानेर उस्ता कला क्राफ्ट। वेस्ट बंगाल के हैं तंगेल साड़ी, गरड़ साड़ी, कोरियल साड़ी, कालो नुनिया राइस, सुंदरबन हनी। गुजरात से है कच्छी खारेक, जम्मू कश्मीर से है रामबन अनारदाना और कोरापुट काला जीरा राइस। अरुणाचल प्रदेश से है आदि केकिर, ये एक जिंजर होता है, अरुणाचल प्रदेश का है जिसको जीआई टैग मिला है। Who is the author of the book Codependent Living in the Shadow of AI, which has been shortlisted for the 2024 inaugural Women's Prize for Non-Fiction? ये बुक जो है मधुमिता मुर्गिया के द्वारा लिखी गई है, ये इसकी ऑथर हैं और इस बुक को शॉर्टलिस्ट किया गया है women's prize for non fiction के लिए। ये बुक एआई के सोसाइटल इम्पैक्ट को दिखाती है, क्या इसकी पावर है, क्या फ्लॉज हैं और क्या एक्सप्लॉयटेशन है।
बुक्स एंड ऑथर जो न्यूज़ में रहे हैं उनको यहाँ देख लेते हैं। तो from a car shed to the corner room and beyond, इस बुक को एस रमन के द्वारा लिखा गया है। ये इन्फोसिस के फाउंडर नारायण मूर्ति की स्टोरी बताती है। सी डी एस अनिल चौहान की बुक है ए आई एंड नेशनल सिक्योरिटी। एक समंदर मेरे अंदर, इस बुक को लिखा है संजीव जोशी ने। रोमेश भट्टाचार्य ने लिखी है book Kashmir travels in paradise on earth. Amit Shah के द्वारा एक बुक लॉन्च की गई है, इसका नाम है Assam's brave heart Lachit Borphukan. Book uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy, इसको चित्रा बनर्जी दिवा करुणी के द्वारा लिखा गया है। शर्मिष्ठा मुखर्जी जो कि डॉटर हैं फॉर्मर प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी की, इनके द्वारा बुक लिखी गई है Pranab my father. M J Akbar और नटवर सिंह ने अपनी बुक लॉन्च की है Gandhi a life in three campaign, और भूपेंद्र यादव ने लॉन्च की है book Modi energising a green future. Who has been elected as the new chairman of the Automotive Tyre Manufacturers Association ATMA, या फिर इसको आत्मा भी बोल सकते हैं हम, इसके नए चेयरमैन बने हैं Arnab Banerjee, option A correct है। ठीक है, बस इतना ही याद रखना काफ़ी रहेगा। यहाँ पर अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं। लेबनीज जज जज हैं नवाफ सलाम, ये आईसीजे के नए प्रेसिडेंट बने हैं। अपूर्वा चंद्रा हेल्थ सेक्रेटरी हैं। Justice Ritu Bahri first women chief justice हैं उत्तराखंड की। Champai Soren next chief minister Jharkhand के। प्रीति रजाक बनी है इंडियन आर्मी की पहली महिला सूबेदार। सुल्तान इब्राहिम मलेशिया के सेवनटीन्थ किंग बने हैं। नीतीश कुमार बिहार के सीएम के रूप में नाइन्थ टाइम इन्होंने शपथ ली थी। रश्मि शुक्ला महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी हैं। अरिंदम बागची इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव टू यूएन हैं। फिर doctor Arvind Panagariya sixteenth finance commission के चेयरमैन हैं। ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू इलेक्शन कमिश्नर्स के रूप में अपॉइंट किए गए। Which state in India mourned the recent demise of singer Vanlalhlimpuii in March 2024? ये सिंगर हैं मिजोरम की और इन्हीं के लिए शोक व्यक्त किया है, इनका निधन हो गया रिसेंटली और उसके लिए शोक व्यक्त किया गया है मिजोरम के द्वारा। ठीक है, बस याद रखिएगा, इंग्लिश और मिजो में वर्सेटाइल सिंगर ये रही हैं। यहाँ पर देख लेते हैं ऐसे व्यक्ति जिनका निधन हुआ है। राना तलवार पहले एशियन हैं जिन्होंने ग्लोबल बैंक को हेड किया है, इनकी अभी रिसेंटली डेथ हो गई है। फिर के जे जॉय, इनका इनकी डेथ हो गई है, ये मलयालम म्यूज़िक डायरेक्टर थे। अजीत सिंह गिल ओल्डेस्ट ओलंपियन और फॉर्मर हॉकी प्लेयर थे। मुनव्वर राना की बात करें तो उर्दू पोएट थे ये। फिर उसके बाद doctor Prabha Atre renowned classical singer थी। उस्ताद राशिद खान हिंदुस्तानी क्लासिकल सिंगर थे। पंडित हरिराम द्विवेदी ये हिंदी साहित्यकार थे। उसके बाद नवरंग लाल टिबरेवाल ये राजस्थान के फॉर्मर गवर्नर थे। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं फ्रांज बेकेनबॉर, ये फुटबॉल लेजेंड थे, जर्मन से बिलोंग करते थे। प्रोफेसर वेद प्रकाश नंदा पद्म भूषण विनर रह चुके थे। Who has been appointed as India's next ambassador to Niger in March 2024? ये है सीताराम मीना।
नाइजर की कैपिटल क्या है? नियामे है। Currency West African CFA franc है। नाइजर और the Niger, officially the Republic of the Niger is a landlocked country in West Africa. यहाँ आप देख रहे हैं नाइजर की लोकेशन। 1960 में फ्रांस से इंडिपेंडेंस हासिल की नाइजर ने और उसके बाद से हम देखते हैं यहाँ पर बहुत फ्रिक्वेंट मिलिट्री कूप्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, कैपिटल है नियामे, करेंसी है West African CFA franc, president है सलीफो मोदी और प्राइम मिनिस्टर है यहाँ के Ali Mahamane Lamine Zeine. Who has received the International Culture Award for the year 2024? ये अवार्ड मीना चरंदा को मिला है। Recognized for contributions in education, social service and political science. ये अवार्ड दिया गया है Socrates Social Research University at India International Centre. ठीक है, इंटरनेशनल कल्चर अवार्ड। अवार्ड और ऑनर्स यहाँ पर देख लेते हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर पहले फॉरेन लीडर हैं जिन्हें भूटान का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर दिया गया है। बीना अग्रवाल और जेम्स के बॉयस को ग्लोबल इनइक्वालिटी अवार्ड मिला। बीपीसीएल पाँचवें नंबर पर रहा है इन बिजनेस वर्ल्ड रियल 500 में। Indian dancer doctor Uma Rele को महाराष्ट्र गौरव अवार्ड दिया गया। सुल्तान अल सुल्तान अल ज़बैर को ऑनर किया गया for sustainable energy leadership. Riken Yamamoto, इन्होंने जीता है 2024 Pritzker prize, architectural Nobel prize है ये। First ever national creators award दिया गया है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा 20 कैटेगरीज में। गोवा को अवार्ड दिया गया है best destination of the year at ITB Berlin. President Murmu ने संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड दिया है 94 आर्टिसंस को और यतिन भास्कर ने जीता है पहला prize in national youth parliament festival. What is the name of the upcoming mega exercise expected to bring together 12 global air forces starting for April 1st? 12 countries की एयरफोर्स इस पर शामिल होने वाली है और इसका नाम क्या है? Gagan Shakti 2024 exercise. Indian air force इसको कंडक्ट कर रही है कंट्री की largest air military exercise in the name of Gagan Shakti 2024। 2018 में पहली बार इसको शुरू किया गया था। 10 दिन तक ये एक्सरसाइज चलेगी पोखरण में। डिफेंस न्यूज़ यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। डीआरडीओ ने सक्सेसफुली कंडक्ट किया है मिशन दिव्यास्त्र या फिर अग्नि फाइव को। धर्मा गार्जियन इंडिया और जापान के बीच होने वाली मिलिट्री एक्सरसाइज है, राजस्थान में हुई। ट्राइलेटरल ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है दोस्ती 16, ये मालदीव्स में हुई। डीआरडीओ का Durga two laser weapon process में है फिलहाल। मिलिट्री एक्सरसाइज है शांति प्रयास फोर, नेपाल में इसको कंडक्ट किया गया। डिफेंस मिनिस्टर हमारे राजनाथ सिंह, इन्होंने आईएनएस संध्यक को कमीशन किया है। इंडियन नेवी ने 2024 के साल को डिक्लेयर किया है as year of naval civilians. India Saudi Arabia joint military exercise, नाम है इसका सदा तानसिक। ऑपरेशन सर्वशक्ति इंडियन आर्मी का है जम्मू कश्मीर से टेररिज्म को एलिमिनेट करने के लिए। इंडिया और यूएई दोनों के बीच एक्सरसाइज होती है डेजर्ट साइक्लोन।
Who has assumed charge as the Principal Director General of the Press Information Bureau in April 2024 upon the superannuation of Shri Manish Desai? PIB Press Information Bureau के प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल अभी शेफाली बी शरण को बनाया गया है। इनसे पहले थे Manish Desai. Anupama Upadhyay won the women's singles at which event in April 2024? इन्होंने ऑर्लिन पोलिश ओपन का खिताब जीता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर स्पोर्ट्स न्यूज़ रिवाइज कर लेते हैं। मैक्स वर्स्टैपेन ने जीता है F one Saudi Arabian Grand Prix. Mumbai ने जीता है 2024 रणजी ट्रॉफी टूर्नामेंट। न्यूजीलैंड के रचिन रविंद्र बने हैं youngest cricketer to win Sir Richard Hadlee medal. Sixth national para badminton championship Jamshedpur में हुई फ्रेंच ओपन 2024 बैडमिंटन चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रेड्डी ने मेंस डबल्स का खिताब जीता है इसमें, और ये इनका इस साल का पहला टाइटल ऑफ द ईयर है। ठीक है, अखिल शेरोन ने जीता है bronze medal in the men's 50 metre rifle 3 position event at ISSF World Cup in Cairo. Abhinav Bindra को सेलेक्ट किया गया है as a torch bearer for the 2024 Paris Olympic. What is the name of the global lab network launched by WHO to monitor and identify emerging coronaviruses? WHO के द्वारा ग्लोबल लैब नेटवर्क लॉन्च किया गया है, इसका नाम है कोविनेट। ठीक है, स्पेशली कोरोना वायरसेस जो भी इमर्जिंग कोरोना वायरसेस हैं उनको मॉनिटर और आइडेंटिफाई करने के लिए किया गया है, इसीलिए नाम भी इसका कोविनेट रखा है। इसमें 21 कंट्रीज़ से 36 लैब्स पार्टिसिपेट कर रही हैं। ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की, जो कि इंटरनेशनल पब्लिक हेल्थ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। 1948 में इसकी स्थापना हुई थी, जिनेवा स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है और इसके 6 रीजनल ऑफिसेज भी हैं। It is governed by World Health Assembly. Director General हैं टेड्रोस एडनॉम गेब्रियेसस। अब लास्ट में एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, where will the nuclear energy summit take place in 2024? New York, Geneva, Brussels या फिर दुबई? आंसर बताइएगा कमेंट में, और इसी के साथ वीडियो का होता है and. Thank you so much for watching. जय हिंद। जय हिंद।